सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को नई वीडियो देखने के लिए, नई नई डिज़ाइन देखने के लिए। हेलो फ्रेंड, मैं ज्योति स्वागत करती हूँ आपको अपने वीडियो में। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं बैक नेक में बहुत ही खूबसूरत और आजकल बहुत ज़्यादा चलने वाली नेक की डिज़ाइन बताऊंगी। फ्रेंड, बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी। मैं मेजरमेंट आपको दे दूंगी फ्रेंड, ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाए और कहीं भी आपको समझ में ना आए तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो फ्रेंड। तो इस तरीके से मैंने मार्किंग कर ली है। अब यहाँ अब इसे डबल फोल्ड मैंने बुकरम को रख दिया है फ्रेंड। ठीक जिस तरीके से हमने ब्लाउज की नेक को मार्क किया था उसी तरीके से हम यहाँ पे बुकरम पे भी मार्किंग कर देंगे फ्रेंड। नेक उतना ही ले लेंगे और यहाँ पे मैंने नीचे से एक इंच के करीब एक्स्ट्रा ली है और इसके बाद हमें यहाँ पे कटिंग कर लेना है। अब इसके बाद मेन फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक रख देनी है और उसके ऊपर से हमें इस तरीके से बुकरम को सेट कर देना है। आप प्रेस कर सकते हो फ्रेंड या फिर अच्छे से पिनअप कर ले। मैं यहाँ पे पिनअप कर ले रही हूँ अच्छी तरीके से और इसके बाद हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड। मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। तो अब यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दे रही हूँ फ्रेंड। इसके कॉर्नर पे मैंने सिलाई लगाई थी, देख सकते हो आप। और इसके बाद हमें छोटे छोटे कट लगा देने हैं इस तरीके से ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। अब इसके बाद हमें इसे अंदर फोल्ड कर देना है फ्रेंड और फोल्ड करने के बाद ऊपर से एक और सिलाई लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। इस तरीके से इसके कॉर्नर पे हमें यहाँ पे सिलाई लगा देनी है फ्रेंड, इस तरीके से देख सकते हो आप। तो यहाँ पे मैं अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगा दे रही हूँ। ध्यान रखिए कि जो लाइनिंग की फैब्रिक है वो ऊपर के साइड ना आए, इसे अंदर अच्छे से सेट करते हुए हमें सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड। इसके बाद साइड की जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होती है ना, उस पर भी हमें सिलाई लगा के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है इस तरीके से फ्रेंड, देख सकते हो आप। यहाँ पे मैं इस तरीके से सिलाई लगा के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दूंगी। तो मैंने कट कर दिया है फ्रेंड। अब इसके बाद बैक साइड की प्लेट डाल देंगे इस तरीके से। शोल्डर के बीचों बीच जितना भी पार्ट आए उतना आप इस तरीके से प्लेटें डाल दें। और यहाँ पे मैं दूसरी प्लेट डाल दे रही हूँ फ्रेंड। इसके बाद मैं यहाँ पे कमर की पट्टी पे फैब्रिक इस तरीके से डेढ़ इंच चौड़ी ले ली है और इसे इस तरीके से हमें सीधे के साइड रखते हुए स्टिच कर लेना है फ्रेंड। तो अब मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब इसे पलट के एक और इसके कॉर्नर पे स्टिच कर लेंगे ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए फ्रेंड। और इसके बाद अंदर इसे फोल्ड करके या तो आप सिलाई लगा लो या फिर फ्रेंड तुरपाई कर लो। तो मैं यहाँ पे इसे अंदर फोल्ड करके तुरपाई करूँगी। इसके बाद जो है फ्रेंड मैंने यहाँ पे डबल फोल्ड करके पेपर ले ली हुई है इस तरीके से और ब्लाउज की नेक को भी हमें डबल फोल्ड करके इस तरीके से रख देना है। और इसके बाद नीचे की जितनी गोलाई है हमें मार्क कर लेना है फ्रेंड, देख सकते हो आप मैंने मार्क कर ली है। अब इसकी लंबाई हमें तीन इंच ले लेनी है और सेम हमें ऊपर से भी गोलाई में मार्क कर लेना है। और नीचे से मैं यहाँ पे एक इंच के करीब एक्स्ट्रा फैब्रिक ले ली हूँ क्योंकि अंदर सिलाई में भी जाएगा। और इसके बाद तीन इंच चौड़ी मैंने फैब्रिक ले ली है और इसकी लंब ये जो लंबाई है फ्रेंड इसकी लंबाई ज़्यादा ले लें आप। मेरे पास यहाँ पे फैब्रिक कम थी फ्रेंड, तो मैं यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से डोरी बना ली हूँ चकोर पीस में, देख सकते हो फ्रेंड आप। इस तरीके से हमें डोरी बना लेने हैं।
और इसके बाद हमें यहाँ पे इसके स्टिच कर लेने हैं। मैंने यहाँ पे साइड से हाफ इंच के करीब एक्स्ट्रा छोड़ दी है क्योंकि वह सिलाई में अंदर चल जाएगा फ्रेंड। तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से सब पे स्टिच कर ली है। अब ठीक इसी तरीके से नीचे के साइड भी हमें गोलाई में देते हुए स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा अगर लगे डोरी आपको तो कटिंग कर दे। अब इसके बाद जो है फ्रेंड हमें इस पर भी नेक को सेट करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक इंच के करीब उड़ेब की पट्टी कटिंग कर ली हूँ और उल्टे के साइड हमें स्टिच कर लेना है। उल्टे के साइड स्टिच करने से फ्रेंड बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है, बहुत ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आती है, आपको पता चल जाएगा फ्रेंड आगे वीडियो में। तो इस तरीके से मैंने एक्स्ट्रा लगा है मुझे फैब्रिक तो मैं कट कर दी हूँ और इसके बाद डबल फोल्ड करते हुए उसी सिलाई के ऊपर हमें इस तरीके से स्टिच कर देना है। तो देख सकते हो कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ यहाँ पे हमारी नेक रेडी हो गई है फ्रेंड। अब इसके बाद ब्लाउज को डबल फोल्ड कर लेंगे। सॉरी फ्रेंड, उससे पहले मैं यहाँ पे लेस अटैच कर ले रही हूँ नेक पे। यहाँ पे मैंने गोल्डन कलर की बिल्कुल बारीक में लेस अटैच की है। इसके बाद ब्लाउज को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसके सेंटर पे मार्क कर लेनी है और ठीक इसी तरीके से डिजाइन के ऊपर भी हमें कट लगा लेने हैं इसके सेंटर पे और दोनों सेंटर को बराबर में रखते हुए इस तरीके से हमें स्टिच कर लेने हैं। देख सकते हो तो इस तरीके से हमें यहाँ पे स्टिच कर लेने हैं अच्छे से सेट करते हुए।
फ्रेंड आप।
ठीक दूसरे साइड भी मैं यहाँ पे अच्छे से सेट करते हुए स्टिच कर लूँगी इस तरीके से। तो दोनों सेंटर को हमें बिल्कुल बराबर में रखते हुए स्टिच कर लेना है फ्रेंड। देख सकते हो मैंने स्टिच कर ली है। अब इसकी जो कॉर्नर है फ्रेंड वहाँ पे हमें अच्छे से दो से तीन बार सिलाई लगाते हुए लॉक कर लेना है ताकि पहनने के बाद ये खुल ना जाए। देख सकते हो फ्रेंड इस तरीके से हमें दो से तीन बार सिलाई लगा के लॉक कर देना है दोनों कॉर्नर पे। इस तरीके से मैं यहाँ पे सिलाई लगा के इसे सेट कर ले रही हूँ और इस तरीके से हमें दो से तीन बार लॉक कर लेना है सिलाई को। और इसके बाद एक्स्ट्रा धागा को कट कर ले। इसके बाद जो है फ्रेंड मैंने यहाँ पे छोटे साइज में मोती ले ली है और सुई धागे से हमें इस तरीके से इसके सेंटर पे हमें मोती टक कर देने हैं फ्रेंड। देख सकते हो आप तीन से चार बार हमें अच्छे से सिलाई लगाते हुए मोती टक कर देने हैं और धागा को कट कर देना है। ठीक इसी तरीके से दूसरे पे हमें इसके सेंटर पे मोती को टक करना है दो से तीन बार सिलाई लगाते हुए। तो ये हमारी खूबसूरत सी नेक की डिजाइन रेडी हो गई है फ्रेंड। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you.